इंग्लैंड क्रिकेट टीम की कप्तानी को लेकर शायद ही कभी इतना बड़ा बखेड़ा खड़ा हुआ हो। इसी वजह से इन्हें एक ही सीजन में तीन कप्तान बदलने पड़े। यहाँ तक कि एक ऐसे कप्तान का करियर ख़त्म हो गया जिस पर सेलेक्टर्स का पुरजोर समर्थन था। लेकिन जब किस्मत साथ ना दे तो कुछ भी सही नहीं होता। हम बात कर रहे हैं इंग्लैंड टीम के पूर्व खिलाड़ी CHRIS Cowdrey की। CHRIS Cowdrey इंग्लैंड के पूर्व दिग्गज प्लेयर कॉलिन क्राउडे के बेटे हैं। दरअसल यह मामला साल 1988 का है। बारगर्ल के साथ हुए विवाद के चलते उस समय के कप्तान माइक गेटिंग की छुट्टी कर दी गई थी। इसके बाद इंग्लैंड की कमान जॉन एम्ब्यूरे को सौंपी गई, परंतु यह भी इंग्लैंड की हार को नहीं रोक पाए और हार का सिलसिला चलता रहा। ऐसे में उन्होंने कप्तानी से इस्तीफा दे दिया। तब इंग्लैंड टीम के चीफ सेलेक्टर पीटर मे थे। तब पीटर मे ने अपने चहेते CHRIS Cowdrey को इंग्लैंड की कमान सौंपने का फैसला किया। इस फैसले को मीडिया में पक्षताप का रूप लेकर खूब उछाला गया। खैर, CHRIS Cowdrey को कप्तान बना दिया गया। जब वह कप्तान बने तब इंग्लैंड का वेस्टइंडीज़ के साथ पाँच मैचों की टेस्ट सीरीज चल रही थी। वेस्टइंडीज़ टीम ने दो शून्य से बढ़त बनाई हुई थी और पिछला मुकाबला वह पारी और एक सौ छप्पन रनों के बड़े अंतर जीत चुकी थी। पहला मैच ड्रॉ रहा था। अब क्राउडे की कप्तानी में टीम चौथे मैच में उतरी और वहां भी इंग्लैंड टीम को 10 विकेट से शर्मनाक हार मिली। इस मैच में कप्तान बने क्राउडे पहली पारी में खाता तक नहीं खोल पाए और दूसरी में पाँच रन बनाकर आउट हो गए, जिसके कारण मीडिया में बवाल मच उठा और इसी कारण क्राउडे का यह आखिरी मुकाबला भी साबित हुआ। CHRIS Cowdrey ना फिर इसके बाद कभी कप्तान बने और ना ही कभी बतौर खिलाड़ी इंग्लैंड टीम में जगह मिली। CHRIS Cowdrey ने इंग्लैंड के लिए छः टेस्ट में 101 रन बनाए तथा तीन वनडे में इक्यावन रन जोड़े। जिस मैच में CHRIS Cowdrey कप्तान बने वह टेस्ट मैच मात्र चार दिन चला। तो हम कह सकते हैं कि इनका क्रिकेट करियर में चार दिन की चांदनी हुई और फिर अंधेरी रात हो गई। इस तरह से एक रहस्यमयी प्लेयर का करियर ख़त्म हो गया और इसके बाद इंग्लैंड की कमान दिग्गज प्लेयर ग्राहम गुच को सौंपी गई। इस तरह के अनसुने facts को जानने के लिए हमारे चैनल को Subscribe करें। धन्यवाद। Jay hind.